तो दोस्तों सार्क मछली तो आपने देखी ही होगी, नहीं देखी।
तो कोई बात नहीं, शार्क बहुत खतरनाक मछली होती जिसका हमला इतना खतरनाक होता है कि एक हमले से बहुत कुछ तबाह कर देती है। तो आज हम शार्क द्वारा किया गया एक इंसान पर बहुत ही खतरनाक हमले का स्टैच्यू बनाने वाले हैं। तो वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक सुपर स्कल्पी की मदद से एक शार्क बनाएंगे। उसे बनाने के लिए सुपर स्कल्पी के अंदर सिल्वर की पन्नी को कुछ इस तरह डालकर अच्छी तरह सुपर स्कल्पी को फैला दिया जाता है। उसके बाद छोटे छोटे अलग अलग साइज के उपकरणों से मछली के मुंह की कुछ इस तरह की भयानक हमला करती हुई डिजाइन को बना दिया जाता है। उसके बाद उसके जबड़े के ऊपर वे नीचे सुपर स्कल्पे से सल की डिजाइन दी जाती है और फिर उसके जबड़े में भिन्न भिन्न साइज के और नुकीले दांत को बड़ी सावधानी से लगा दिया जाता है। फिर निचले जबड़े पर भी दांत को लगा देंगे। फिर सार्क मछली की आंख लगाई जाती है और फिर उसकी पलकों को उपकरण से सही किया जाता है। उसके बाद सार्क के सभी साइज के पंखों को काट लेंगे। फिर उसे मछली के शरीर पर एक के बाद एक को सही सही जगह पर चिपका दिया जाता है। उसके बाद भारी आती है सार्क के ऊपर कलर करने की। तो सबसे पहले व्हाइट कलर किया जाता है। उसके बाद सार्क के ऊपर वाले हिस्से पर गजब का कलर कर दिया जाता है। तो अब लग रही है असली सार्क। फिर उसके नाकों को भी बना लेंगे। तो सार्क तो बन गई है। अब एक इंसान का पुतला बनाना है तो एक तार का टुकड़ा लेंगे। फिर उसके ऊपर सुपर स्कल्पी को चिपका कर छोटे छोटे उपकरणों से इंसान के मुंह का नाक, हाथ, पैर सभी हिस्सों को बनाकर एक गजब का इंसान का स्टैच्यू बना लेंगे। फिर पूरे पुतले पर कलर कर दिया जाता है और उसके बाद एक कांच का बीकर लेंगे और सार्क को एक तार से कुछ इस तरह बीकर के बांधकर बीकर में कुछ रसायन और ब्लू जेल के गोल को बनाकर बीकर में डाल दिया जाता है। उसके बाद उसे सुखा दिया जाता है। फिर बीकर में से सार्क को बड़ी सावधानी से निकाल देंगे और फिर जेल की किनारों को एक चाकू से साफ किया जाता है। उसके बाद सार्क के नीचे जेल को फैला दिया जाता है और फिर सार्क के मुंह में एक स्लाइड बोर्ड के फंसा दिया जाता है। उसके बाद पानी को उछलता हुआ दिखाने के लिए जेल से पानी की डिजाइन बनाई जाती है और फिर उसे सार्क के नीचे लगाकर सूखा देंगे। फिर एक रुई की मदद से पानी में जाग को दिखाने के लिए उसके ऊपर जेल और माइक्रोबार्स को लगाकर मछली के नीचे कुछ इस तरह फैलाकर चिपका देंगे। फिर रुई को लगाने के बाद ऐसा लगता है जैसे जाग ही जाग उठ रहे हो। फिर स्लाइड बोर्ड पर भी जाग को दिखाने के लिए रुई को चिपका देंगे जिससे कि हमें पानी में जाग का फिल हो। फिर इंसान के पुतले को कुछ इस तरह चिपका दिया जाता है जैसा कि वीडियो में दिखाई दे रहा है। ऐसा लगना चाहिए कि इंसान स्लाइड से सार्क के हमले से बचने के लिए पानी में कूद रहा है। उसके बाद सार्क के नीचे पानी में हल्का हल्का सा जाग की डिजाइन बनाई जाती है। हम स्टैच्यू को बनाते हैं तब तक जो भी भगवान बजरंग बली को मानता है वो कमेंट में जय बालाजी लिखेगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करेगा। तो फिर अंत में तैयार है आपके सामने एक गजब डिजाइन और गजब कलाकारी से बना सार्क और इंसान का स्टैच्यू। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें क्योंकि वीडियो में बहुत मेहनत लगती है और आप इंडिया से हो और भारत के लोग कंजूस नहीं होते हैं तो आप भी कंजूस मत बनो और इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दो।